हमारी धर्ती ने जब से जन्म लिया है उसके बाद से आज तक यहाँ पर पाँच मास एक्सिंशन एवेंट्स हो चुके हैं जिनके कारण पाँचों बार धर्ती पर मौजूद 75% से जादा स्पीशिस विलुप्त हुए और आज हम इन्ही पाँच मास एक्सिंशन में से एक के बारे में बात करने जा रही है क्योंकि रीसेंट स्टेडिस के अकॉर्डिंग यह हुआ था हमसे कहीं कुना लाइट इयर्स दूर पर मौजूद एक मरते हुए स्टार के कारण अब ऐसा कैसे पॉसिबल है और क्या हमें आज भी इससे खत्रा हो सकता है चलिए देखते हैं क् आज से करीब 66 मिलियन इयर्स पहले धर्ती पर डाइनसौर्स का राज था लेकिन जैसा कि हम सब चानते हैं कुछ ऐसा हुआ जिसके कारण पूरी की पूरी स्पीशिस का सफाया हो गया इसके पीछे अलग-अलग थियोरिस दी जाती है जिन में से कुछ का मानना है कि हो सकता ह एक बहुत बड़ा एस्टरोइड या कॉमेट धर्ती से टकराया होगा और वही कुछ का मानना ये है कि ऐसे ही किसी आपजेट के टकराने के बाद हुए क्लाइमेट चेंज को डाइनसौर्स जेल नहीं पाए होंगे और उनकी पूरी स्पीशिस इसी कारण समाप्त हो गई हो वैल हाल ही में की गए स्टेडिस इसी बात की तरफ इशारा करती हैं मैं बात कर रहा हूँ उस इवेंट की जो आज से 359 मिलियन एयर्स पहले हुआ था जिसे हम डिवोनियन पिरिड के नाम से जानते हैं ये उस टाइम की बात है जब धर्ती का लगबग पूरा लैंड मास सि दो सूपर कॉंटिनेंट्स गुंडवाना और हूर अमेरिका में बटा हुआ था और आज जब हमने उस वक्त के प्रेजर्वड प्लांट्स स्पोर्स में जब कौर से देखा तो पाया कि ये डैमेज हुए हैं अल्ट्रा वॉयलेट रेस से जिसका मतलब कुछ ऐसा हुआ बोजोन लेयर बहुत लंबे समय तक ठीक से काम नहीं कर पा रही होगी और साइंटिस्ट का मानना है कि ऐसा कुछ करने में एक ही चीज़ कैपेबल हो सकती है वो है सूपर नोवा जो धरती से 65 मिलियन लाइट येर्स की दूरे में कहीं हुआ होगा सूपर नोवा की बात करें तो ये वो एक्स्टोजन होता है जब किसी स्टार की डेथ होती है और वो यूवी रेज, एक्स रेज और कामा रेज के बहुत ही पावरफुल ब्लास्ट को रिलीज करता है और ऐसे ही किसी सूपरनोवा एक्सपलोजन के अर्थ के पास होने का मतलब होगा कि ये हमारे ओजोन लेयर को पूरी तरह से खत्म कर देगा जिस से की हार्नफुल कोस्मिक रेस अर्थ के सर्फिस तक पहुच कर सारे लिविंग और्गैनिजम्स के लिए मुसीबत बन जाएंगी और बिल्कुल ऐसा ही कुछ हुआ था 359 मिलियन इयर्स पहले जिसने की उस वक्त धरती पर मौजूद 75% से जादा स्पेशिस को तबहा कर दिया और सोचने वाली बात ये है कि अगर ऐसा पहले एक बार हो चुका है तो ये दुबारा भी हो सकता है लेकिन ऐसा दिखा गया है कि अभी हमारे आजब पस ऐसा कोई भी स्टार मौजूद नहीं है जो सूपरनोमा एक्स्पलोजन परफॉर्म करने वाला है तो इसलिए हमें इस चीज़ से डरने की जरूरत नहीं है अगर किसी चीज़ से डरने वाली बात है तो वो है हम खुद यानी हुमन्स कि कहीं हम खुद ही धर्ती पर लाइफ को खत्म ना कर दे जिस थरह से हम एन्वाइमेंट को लगातार नुकसान पहुँचा रहे हैं और तेजी से इसी डारेक्शन में आगे बढ़ रहे है तो हमें फिलहाल इस चीज़ में फूकस करना चाहिए कि हम इस जगे को आने वाले जिनरेशन के लिए एक खुशहाल जगा बना सके जहां वो अराम से सांस ले पाएं इसी के साथ आज के लिए इतना ही अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल को और बेल बटन को प्रेस करना ना बुलें अगर आप चाहें तो हमें फेस्बुक और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं से यू गई इन नेक्स्ट वीडियू